आ, हिंदुस्तान पूरे दिन कुछ काम नहीं करता सर, इकोनॉमी कोने में डालो, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कोने में डालो, स्पेस प्रोग्राम कोने में डालो, स्पोर्ट्स कोने में डालो, एग्रीकल्चर कोने में डालो, सब लोग बैठ के सर एक जगह मोदी जी बैठते हैं, अमित शाह जी बैठते हैं, डोभाल साहब बैठते हैं, हमारे आर्मी चीफ, सब बैठ के दिन रात सर, दिन में करीब चार चार मीटिंगें होती हैं, साजिश वन, साजिश टू, साजिश थ्री, साजिश फोर। सर हम पूरे दिन बैठ के सिर्फ साजिश करते हैं। जो हमारी थ्री ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है और इंडिया का जो इतना रुतबा है, दबदबा है, वो इसीलिए है क्योंकि हम पूरे दिन बैठ के सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करते हैं। वेरी गुड, बहुत अच्छा लगा आपकी बात सुन के।
आज अफगानिस्तान में 15-15 साल की बच्चियों को घरों से निकाल के ले जाने वाले ये तथाकथित मुसलमान ही हैं और ये लोग बात करते हैं आवाम की।
आपने सबसे पहले घबराना नहीं है।
तो जब से तालिबान अफगानिस्तान पे हावी हुआ है तभी से पाकिस्तान में खुशियां मनाई जा रही हैं और हर दिन पाक मीडिया में डिबेट हो रही है और जमकर तालिबान की तारीफ भी की जा रही है। दोस्तों, जब भारतीय major Gaurav Arya ने रिपब्लिक भारत के डिबेट में pakistani से ये पूछा कि तालिबान के इस हिंसक रवैये पर pakistani इतनी ज्यादा खुशियां क्यों मना रहा है, तो pakistani ने डिबेट में जो कारण बताया उसे सुनकर major Gaurav Arya और Subuhi Khan ने pakistani को तालिबान की असली हकीकत दिखाई और pakistani फौज की तालिबान के सामने औकात भी बताई। तो चलिए दोस्तों देखते हैं Main Video, और वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और लाजवाब है, इसलिए अंत तक जरूर देखना और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में bell icon को प्रेस कर लेना ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रभाव से मिल जाए। और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, राम राम।
अब खान टू खान होगा, Subuhi Khan और हामिद खान, इंडिया वर्सेस पाकिस्तान। अच्छा एक बात बताइए हामिद खान साहब, क्या बात है ये, इतने ढोल नगाड़े पाकिस्तान में, तालिबान आ गया, तालिबान आ गया, तालिबान आ गया, ऐसा क्या तवक्को है आपका तालिबान से? ऐ-, ऐसा क्या, क्या चाहते हैं आप तालिबान से? आप ये बताइए, आप लोग क्यों इतने खुश हैं? मैं जानना चाहता हूं, फिर मैं भी वही खुशी मनाऊं आपके साथ। आप क्या चाहते हैं सर तालिबान से जो आप लोग इतने खुश हैं? मैंने देखा, मैंने पच्चीसों प्रोग्राम देखे, सारे न्यूज एंकर बिल्कुल जमीन पर लौट गए कि तालिबान आ रहा है। क्यों?
Thank you very much Gaurav. देखिए, बात यह है कि चलें, इससे एक बात तो आपने मान ली बड़े वाज़ेह तौर पर कि पाकिस्तान के अंदर इंडिया के सारे कोशिशों के बावजूद एक इकट्ठ है, एक यूनिटी है और सब एक ही जुबान बोल रहे हैं। एक तो ये बात होगी। अब क्यों हम तालिबान के आने पे खुश हैं, इसकी दो तीन वजूहात हैं। एक वजह तो ये है कि पाकिस्तान को जो खतरा था कि जब ये अमेरिका जाएगा तो यहाँ वहां पर एक युद्ध हो जाएगा, जंग होगी, सिविल वॉर होगी, ऐसा कुछ नहीं हुआ। कोई खून नहीं गिरा, काबुल में गोली नहीं चली और तालिबान ने उस उनसे टेक ओवर किया है जो पिछली हुकूमत करप्ट तरीन हुकूमत थी, ऐसी हुकूमत थी जो ना तो अवाम के साथ थी बल्कि डॉलरों को बैग और गाड़ियों में भर के ले जा रहे थे। पाकिस्तान का सिर्फ एक ही मेन मोटिव था कि काबुल के अंदर ऐसी हुकूमत आए जो ना सिर्फ काबुल में अफगानिस्तान की पब्लिक की नुमाइंदा हो, उसके साथ साथ किसी भी मुल्क, चाहे वो भारत हो या कोई भी मुल्क हो, उसके लिए काम ना करे बल्कि अपने अवाम के लिए काम करे। और भारत का वो एजेंट बनकर एनडीएस और रॉ का जो पूरी दुनिया को एक नेक्सस नजर आता था और पूरी दुनिया को पता था, वो खत्म होना चाहिए।
जी ठीक है।
देखिए, हम ये बात जानते हैं कि पाकिस्तान के बॉर्डर
जी हामिद खान साहब, मुझे जी बिल्कुल बिल्कुल बहुत बड़ी साजिश है। हिंदुस्तान पूरे दिन कुछ काम नहीं करता सर, इकोनॉमी कोने में डालो, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कोने में डालो, स्पेस प्रोग्राम कोने में डालो, स्पोर्ट्स कोने में डालो, एग्रीकल्चर कोने में डालो, सब लोग बैठ के सर एक जगह मोदी जी बैठते हैं, अमित शाह जी बैठते हैं, डोभाल साहब बैठते हैं, हमारे आर्मी चीफ, सब बैठ के दिन रात सर, दिन में करीब चार चार मीटिंगें होती हैं, साजिश वन, साजिश टू, साजिश थ्री, साजिश फोर। सर हम पूरे दिन बैठ के सिर्फ साजिश करते हैं। और हमारी जो थ्री ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है सर, सुनिए मेरी बात, मेरी बात सुन लीजिए अहमद खान साहब, जो हमारी थ्री ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है और इंडिया का जो इतना रुतबा है, दबदबा है, वो इसीलिए है क्योंकि हम पूरे दिन बैठ के सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करते हैं।
मैं इसका जवाब दूं?
वेरी गुड, बहुत अच्छा लगा आपकी बात सुन के। Subuhi Khan साहब, आप एक बात बताइए, मैं आपसे पूछता हूं, ये जो Taliban को लेके इतने खुश हैं pakistani, क्या इनको ये एहसास नहीं है कि Taliban क्या, ये कह रहे हैं करप्ट है, करप्ट है तो उनका नवाज शरीफ कौन सा दूध का धुला हुआ था, वो सबसे बड़ा करप्ट आदमी है, और जरदारी उसका भी बाप है, और इमरान खान पर्सनली करप्ट है कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन इमरान खान के जो नीचे दो चार लोग हैं वो तो जबरदस्त किस्म के करप्ट है।
जी।
माफिया आपका, वाटर माफिया से लेकर आपका मिल्क माफिया से लेकर दुनिया भर का करप्शन है।
एग्जैक्टली।
सबसे बड़ा करप्शन का फाउंटेन हेड फौजी फाउंडेशन, ये सिविलियंस को कॉन्ट्रैक्ट नहीं लेने देते, जर्नैल खुद ही पैसा खा रहे हैं दबा के, है ना। इससे बड़ा करप्शन क्या हो सकता है कि तीन सौ सत्तर पैंतीस से हट गया, तीन सौ सत्तर पैंतीस से हट गया, बोला साहब बगल में हिंदुस्तान है, हिंदू है, तुम्हें खा जाएगा खा जाएगा, मुझे तीन साल का एक्सटेंशन दे दो। तीन साल का एक्सटेंशन ले लिया, इंडिया ने तो कुछ नहीं करा, तीन साल का एक्सटेंशन लेके भाई साहब बैठ गए, बाजवा साहब इनके आर्मी चीफ। इससे बड़ा करप्शन क्या हो सकता है Subuhi जी?
जी जी देखिए गौरव जी, मैं एक बात जरूर आज बोलना चाहती हूँ, आपने बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन उठाया है कि देखिए इस्लामिक स्टेट का मिथ टूटना जरूरी है। ये लोग आवाम की बात करते हैं, ये लोग बोलते हैं कि वो करप्ट है, हम बहुत दूध के धुले हैं। ये लोग दूध के धुले हो ही नहीं सकते क्योंकि इनकी आइडियोलॉजी ही गलत है। रिलीजन एक बहुत पर्सनल चीज होती है, अल्लाह से रिलेशनशिप अलग होती है, स्टेट लॉज अलग होती हैं। इस्लामिक स्टेट नाम की कोई चीज एग्जिस्ट नहीं करती है, ये इन लोगों का बनाया हुआ सिर्फ एक क्रिएशन है।
दूसरी बात, आज पूरी दुनिया के मुसलमानों को पता चल गया है कि इस्लामिक स्टेट और इस्लामिक स्टेट के नाम पे सत्ता चलाने वाले लोग क्या हैं। आज अफगानिस्तान में 15-15 साल की बच्चियों को घरों से निकाल के ले जाने वाले ये तथाकथित मुसलमान ही हैं। बुर्का ना पहनने पर महिलाओं के साथ हिंसा हो रही है, चौराहे पे महिलाओं को हंटर से मारा जा रहा है, लेडी गवर्नर्स को, पायलट्स को कैप्टिव बनाया जा रहा है और ये लोग बात करते हैं आवाम की। आज वो समय कि हम सबको, पूरी दुनिया को अफगानिस्तान की महिलाओं और अफगानिस्तान के <clears throat> लोगों के साथ खड़ा हो जाना चाहिए। लेकिन एक बहुत बड़ा लेकिन है इसमें गौरव जी, मैं अफगानिस्तान के लोगों से भी ये आह्वान करती हूँ, उनसे ये अपील करती हूँ और जो भी मुसलमान मुझे सुन रहे हैं उनसे अपील करती हूँ कि इस्लामिक स्टेट रातों रात नहीं बन जाता है। जब एक वैचारिक अनुकूलता बनाई जाती है इस्लामिक स्टेट के लिए, आपको तब बोलना चाहिए। जब इस्लाम के नाम पे आपको चार्ज अप किया जाता है, जब दूसरे पंथों से, दूसरे देशों से आपको अलग किया जाता है।
जी, आपने देखा किस तरीके से यहाँ पे फायरिंग हो रही थी और हामिद खान ये बोल रहे थे कि साहब तालिब, खैर तालिबान दूध के धुले हैं साहब, वो टेररिस्ट थोड़ना है, वो आतंकवादी दहशतगर्द थोड़ना है, वो बच्चे हैं, नन्हे मुन्ने राही हैं और अपने देश के सिपाही हैं। जी Subuhi जी, आप कुछ बोल रही थी, उसके बाद मैं जाता हूं हामिद खान से बात करने।
जी जी गौरव जी, मैं ये बोल रही थी कि सभी मुसलमानों को, पूरे विश्व के मुसलमानों को अपनी आंखें खोलनी चाहिए कि जिस मातृभूमि में वो पैदा हुए हैं उस मातृभूमि का सम्मान करें।
जी
अगर इस्लाम के नाम पे आपको अलगाववादी, कट्टरवादी बनाया जाता है तो उस चीज का विरोध तभी करिए। अगर अफगानिस्तान के लोग जब 2015 में सेम यही चीज सीरिया में हो रही थी तब आवाज उठाते तो आज ये उनके साथ नहीं होता। जब अफगानिस्तान में हिंदू बेटियों को मारा जा रहा था तब अगर आवाज उठाते तो आज उनके साथ ये नहीं होता। तो देखिए, ये कर्म का फल भी हमें भोगना पड़ता है। बहुत बहुत ही दुख की बात है कि मुझे ये कहना पड़ रहा है गौरव जी, लेकिन मनन नहीं करेंगे, आंखें नहीं खोलेंगे तो उस श्राप से, उन चीखों से, उन तकलीफ से हम बचे नहीं रह सकते हैं।
जी जी बिल्कुल,
ये मैसेज मैं जरूर पूरे विश्व के मुसलमान तक पहुंचाना चाहती हूँ।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, Subuhi Khan, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। हामिद खान साहब, एक बात बताइए, मलिया जी मैं थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगी, आ, फिर मैं उनसे भी सवाल लूंगा और श्वेता त्रिपाठी भी उनसे एक सवाल पूछना चाह रही हैं मलिया हाशमी जी से आ, जब वो आएंगी। अच्छा हामिद खान साहब, एक बात बताइए, आप लोग चाह क्या रहे हैं? आ, आपने वो इमेजेस देखी थी, वो बच्चे तालिबान की खुशी में तराना गा रहे हैं, तालिबान जिंदाबाद, ये जानते हुए कि तालिबान ने अगर गाना गाते, तालिबान ने गाने वाने बैन कर दिए by the way, just for your information sir, अगर आपको नहीं पता हो, तालिबान ने गाने बैन कर दिए तो तालिबान की खुशी में भी गाने गाएंगे वो भी गुनाह है, उसके लिए भी मार देंगे वो लोग। तो क्यों बच्चों को ऐसा बहकाते हैं सर कि आओ चलो बच्चों मिलकर तालिबान की खुशी में गाना गाएं? पाकिस्तान का झंडा नीचे करके वहां पर तालिबान का झंडा ऊपर कर दिया, इस्लामाबाद के बीचों बीच। भारत की साजिश है
अच्छा, नहीं, भारत की साजिश नहीं है।
सर। हो सकता है, हो सकता है, क्योंकि देखिए ये ये रमनीक मान जी बैठे हैं वहां पे।
मुझे समझ ये नहीं आती है कि भारत, भारत मुझे जी जी।
सर एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, हामिद खान साहब एक मिनट, माफी चाहूंगा। ये रमनीक मान जी बैठे हैं वहां पे, ये बहुत साजिश करते हैं पाकिस्तान के खिलाफ।